एक अच्छा पीसी बनाने के लिए तुम्हें भाई यूज़ करना है A M D Ryzen five छत्तीस सौ। अब तुम जानते हो ये छः कोर के साथ आता है और बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी है ये वाला प्रोसेसर, तो तुम्हें यही यूज़ करना है गेमिंग के लिए, बहुत बेस्ट रहने वाला। दूसरे नंबर पे आती है भाई आपकी मदरबोर्ड। मदरबोर्ड तुम्हें यूज़ करनी है एजरॉक की तरफ से आने वाला बी चार सौ पचास एम, बिकॉज़ जो मैं कंपोनेंट यूज़ कर रहा हूँ वो इस वाले मदरबोर्ड के साथ बिल्कुल परफेक्टली कंफर्टेबल है। उसी के साथ आती है रैम। अब तुम रैम यूज़ कर लेना एक्स पी जी की ए डाटा की डी आर फोर आठ जी बी की दो यूज़ कर सकते हो या एक भी यूज़ कर लोगे तो हल्की फुल्की गेमिंग हो जाएगी। बट मैं चाहता हूँ कि भाई आप अच्छी गेमिंग हो और अच्छी एडिटिंग हो तो आठ जी बी की तुम दो यूज़ कर लेना। हो स्लॉट भाई दो ही मिलते हैं तो तुम अपने हिसाब से देख लेना, आठ आठ जी बी की दो यूज़ कर लेना रैम, ठीक है। उसी के साथ आती है भाई आपकी S S D. S S D आपको यूज़ करनी है कंसिस्टेंट की तरफ से आने वाली एस सिक्स पाँच सौ बारह जी बी की यूज़ कर लेना, because N V M E S S D हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो तुम्हें मैं बाद में बता दूंगा क्या इशू हो सकता है। बस तुम्हें मैंने एकदम परफेक्टली जो कंपोनेंट हैं वो यूज़ करे हैं ताकि आपको कोई इशू ना हो बाद में। उसके बाद में आता है Graphic card. Graphic card तुम्हें यूज़ करना है जी टी एक्स सोलह पचास। अब देखो ये कुछ कॉस्टली तो है, लेकिन भाई बाकी जो इस बजट में Graphic Card आते हैं उनसे तो काफ़ी बढ़िया ही रहने वाला है, ठीक है। तो जी टी एक्स सोलह पचास यूज़ कर लेना आप Graphic Card. उसके साथ आती है भाई अपनी पावर सप्लाई। पावर सप्लाई आप एंटी स्पोर्ट की वी एच पाँच सौ एल यूज़ करना, बिकॉज इन सारे कंपोनेंट को अच्छे से पावर देने के लिए ये वाली पावर सप्लाई एकदम पावरफुल रहने वाली है। उसी के साथ आता है कैबिनेट, फ्रंट टेक की तरफ से आने वाला ऑर्बिट सिल्वर यूज़ कर लेना। इसमें ज़्यादा तो आपको आर जी बी नहीं मिलेगी, बट साइड में भाई हवा निकालने के लिए एक छोटी सी जगह दे दी है और दो फैंस भी मिलेंगे इसमें आपको। और ये आपको सात सौ आठ सौ रुपये का मिल जाएगा, ऊपर नीचे होते रहते प्राइस, तो तुम अपने हिसाब से देख लेना। मॉनिटर आप ए सी आर का निट्रियो ले सकते हो वी जी दो सौ चालीस वाई, क्योंकि ये वाला जो है आपका मॉनिटर ये फुल एच डी पे आपको गेमिंग करा देगा, ठीक है। अब देखो फोर के की तरफ जाओगे तो भाई मॉनिटर थोड़े महंगे पड़ जाएंगे, इसलिए भाई ये वाला तुम बाय कर लेना। इसके साथ में आती है आपकी माउस और कीबोर्ड। तो माउस और कीबोर्ड आप डॉक्टर लक्सर की तरफ से आने वाले फायरबॉल ये वाला यूज़ कर लेना। इन सभी के लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अब देखो मैंने सारा आप तुम्हें सेटअप बता दिया है, कुछ भी मिस हो गया हो तो तुम अपना कमेंट करके बता देना कि इसके साथ क्या रिप्लेस कर सकते थे हम, ठीक है। अब ये वाला जो पीसी है वो भाई बनेगा आपका चौवालीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये का। अब देखो इन सारे आइटम के प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो तुम्हें मैं इसीलिए बोला था पैंतालीस हज़ार के अंडर में ये वाला पीसी बहुत तगड़ा रहने वाला है आपके गेमिंग्स के लिए। अब देखो जी टी सिक्स का मुझे नहीं पता, बट बाकी अदर सारे गेम इस पर अच्छे से वर्क कर जाएंगे।